Hello everyone, we welcome you in our YouTube channel Mathematical Concepts. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Mathematical Concepts में। हम लोग थ्री डायमेंशन Geometry डिस्कस कर रहे हैं, उसमें हम लोग Line कवर कर चुके हैं, बेसिक थ्री डायमेंशन Geometry कवर कर चुके हैं, plane के दो लेक्चर हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। आज के लेक्चर में हम लोग बचा हुआ plane कवर करेंगे, मतलब जितना हमारा रह गया था पहले दो लेक्चर में उसको कवर करने की कोशिश करेंगे। ये लेक्चर हम लोगों ने सोलोली बनाया है NDA, JEE, BSc, JAM और 11th 12th के लिए। हालांकि ये अदर कंपटीशन के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है। आज के लेक्चर में हम लोगों ने मेनली जो है IIT JEE की प्रॉब्लम सॉल्व करी है और एक दो प्रॉब्लम हम लोगों ने जो है NDA की भी रखी है। तो आशा करते हैं कि इस लेक्चर को आप लास्ट तक देखेंगे ताकि आपको प्रॉपर कॉन्सेप्ट समझ में आए और सारे क्वेश्चंस किस तरह से करने हैं वो आपको क्लियर हो जाए। तो चलिए देखते हैं आज के लेक्चर में हम लोगों ने कौन कौन से टॉपिक रख रखे हैं। देखिए, पहले हम लोगों ने लिखा रखा है आज angle between the line and the plane. Angle between the line and the plane, basically इसमें हम लोग अगर एक plane और एक Line हमको गिवन है तो उनके बीच में क्या एंगल पॉसिबल हो सकता है वो देखेंगे, ठीक है, क्या कंडीशन है उसके लिए वो देखेंगे। फिर देखेंगे equation with of the line through the given line. कोई Line दी हुई है उससे अगर plane की इक्वेशन निकालनी है तो कैसे निकालेंगे। फिर bisector of the angle between the two planes, अगर दो plane कट करते हैं एक दूसरे को तो उनके बीच का जो एंगल बनता है, चाहे ऑब्ट्यूस हो चाहे एक्यूट एंगल हो, उसे कैसे कैलकुलेट करते हैं वो देखेंगे, उसका bisector. फिर image of a point in a space देखेंगे, ठीक है, और विद रिस्पेक्ट टू plane की बात कर रहे हैं यहाँ पर हम लोग, और कुछ प्रीवियस ईयर प्रॉब्लम देखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। सबसे पहला टॉपिक है angle between the line and the plane. देखिए basically angle between the line and the plane से मतलब है कि सपोज दैट ये plane लिया है हम लोगों ने कोई, ये मैं एक और ड्रॉ कर देता हूँ, ये हम लोगों ने plane लिया है और यहाँ पर ये कोई Line गिवन है। अब कहें कि angle between the plane and line, तो अगर इन जनरल देखें तो कोई सेंस बनता नहीं, बट अगर हम बात करें angle between the plane and line की तो इसका मतलब angle between the normal, जो नॉर्मल है हमारा plane का उसका और जो Line गिवन है उसके बीच का एंगल, because it self plane की अपनी कोई ऐसे कोई डायरेक्शन वाला कंपोनेंट तो होता नहीं है इसका। ये डायरेक्शन कंपोनेंट इसका जो होता है वो इसका नॉर्मल ही है जो भी है। तो हम लोग क्या करते हैं, ये एंगल कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं, ये वाला।
तो बेसिकली अगर देखिए, अगर ये एंगल जो है सपोज that theta है, तो अगर आप ये देखें ये पैरेलल है इसके plane के, तो ये plane के और Line के बीच का एंगल का मतलब हो गया कि फिर ये वाला एंगल हम लोग कैलकुलेट कर रहे हैं, यानी कि हम 90 माइनस थीटा कैलकुलेट करेंगे, यानी कि अगर ये थीटा है तो ये 90 माइनस थीटा, अदरवाइज ये थीटा है तो ये 90 माइनस थीटा, ठीक है। ये हम लोग बेसिकली कैलकुलेट करते हैं। तो जो हमारा angle between the two lines था, अगर आपको याद हो, अगर एक के डी आर से हमको A one B one C one दिए होते थे, एक के A two B two C two दिए होते थे, तो हम लोग वहाँ पर जो एंगल बोलते थे वो A A one plus B B one plus C C one C two इस तरह से करते थे हम लोग, अपन अंडर रूट उनके स्क्वायर जो डी आर देते थे उनके स्क्वायर का सम करके इसका स्क्वायर रूट कैलकुलेट करते थे, उसको नीचे मल्टीप्लाई करते थे डिनोमिनेटर में, इस तरह से। अब एंगल का फॉर्मूला वही है, सब कुछ वही है, बट यहाँ पर जो हम लोग कैलकुलेट करेंगे वो 90 माइनस थीटा ये वाला एंगल कैलकुलेट करेंगे, तो इसलिए हम लोग कॉस 90 माइनस थीटा लेते हैं जो कि साइन थीटा की तरह ट्रीट होता है, ठीक है। और फिर हम लोग इसको कैलकुलेट करके एंगल थीटा कैलकुलेट कर देते हैं, ठीक है। तो बेसिकली जो हम लोग कैलकुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर, वो हम लोग कैलकुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं angle between the line and the normal. That's why हम लोग यहाँ पर 90 माइनस थीटा की तरह इसको ट्रीट करते हैं, ठीक है। अब देखिए जो plane और स्ट्रेट Line है वो पैरेलल होंगी जब A one A two plus B one B two plus C one C two is equal to zero होगा। अब आप देखिए वहाँ पर जो पैरेलल का कॉन्सेप्ट था और जो परपेंडिकुलर का कॉन्सेप्ट था, वहाँ पर पैरेलल के कॉन्सेप्ट में A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two था, और यहाँ पर जैसे उसका उल्टा हो गया क्योंकि हम यहाँ पर साइन थीटा की जगह और कॉस थीटा की जगह साइन थीटा यूज़ कर रहे हैं, तो जहाँ पर साइन ज़ीरो होता है वहाँ पर कॉस वन होता है, और जहाँ पर कॉस ज़ीरो होता है वहाँ साइन वन होता है, यानी कि नाइन्टी पर। तो जहाँ पर ये पैरेलल है तो इसका मतलब जस्ट अपोजिट होगा, पैरेलल का मतलब ज़ीरो एंगल हो गया, यानी कि ये ज़ीरो हो जाएगा ए पूरा का पूरा, ठीक है। फिर अगर परपेंडिकुलर की बात करें तो परपेंडिकुलर का मतलब हो गया अगर यहाँ परपेंडिकुलर साइन नाइन्टी वन होता है, यानी कि रेशियोज इक्वल आने लग जाएंगे, A upon A one equals to B upon B one equals to C upon C one, इस तरह से, ठीक है, क्लियर। अब देखिए, हाँ एक बात और ध्यान रखिए, अगर हम plane angle बिटवीन जब plane plane की भी बात करते हैं तो यहाँ पर फिर वही फंडा लग जाता है। यहाँ पर स्ट्रेट Line और Line के बीच में तो ये चेंज होता है, इंटरचेंज होता है, ये और ये इंटरचेंज होता है, बट अगर आप plane और plane की बात करेंगे तो वही Line वाला कॉन्सेप्ट रहेगा, वही पैरेलल वाली वही कंडीशन रहेगी, परपेंडिकुलर वाली वही कंडीशन रहेगी, तो आपको एक्स्ट्रा plane लेने की जरूरत नहीं है वहाँ पर, आप सीधा कैलकुलेट कर दिए उसके उनके नॉर्मल्स के बीच का एंगल, अब कोप्लेनर Line देखिए, अगर ये दो Line कोप्लेनर है इसका मतलब ये दोनों एक ही plane में लाई करती हैं। अगर एक plane में लाई करती है तो हमेशा जो है ये वाली कंडीशन को सेटिस्फाई करेंगी, X two minus X one, Y two minus Y one, Z two minus Z one, फिर इसके डी आर्स, फिर इसके डी आर्स। हम्म? जब तक देगा नहीं तब तक हम इसको डी सी लेंगे ही नहीं, हमेशा डी आर सी लेंगे, हम पहले ही बात कर चुके हैं इस बारे में। ये X one Y one Z one यहाँ पर, X two Y two Z two यहाँ पर, दोनों का डिफरेंस, अगर ये डिटरमिनेंट ज़ीरो आता तो ये कोप्लेनर होते हैं। और अगर मैं कहूँ कि ये plane है, ये पहली Line और दूसरी Line दोनों को कंटेन करता है, तो उसकी इक्वेशन निकालिए। तो आपने जहाँ पे यहाँ पर जो एक्स टू लिखा है उसकी जगह आप एक्स रिप्लेस कर दीजिए। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आप यहाँ पर जो है एक्स टू ले लें और यहाँ एक्स ले लें, ठीक है, वो the equation will be equally valid. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं। Equation of plane through the given line. अब देखिए अगर ये एक plane है, ध्यान समझने की कोशिश करते हैं, ये plane है, ये एक Line कंटेन करता है। सपोज दैट जो इक्वेशन ऑफ Line है वो x minus X one upon L, Y minus Y one upon M equal to Z minus Z one upon N है। तो देखिए अगर plane की इक्वेशन लिखनी होती है तो हमको चाहिए क्या होता है वो देखते हैं पहले हम। ये सपोज दैट plane का नॉर्मल है, ठीक है, नॉर्मल है तो हर पॉइंट पर 90 डिग्री angle बनाता होगा। तो अगर हम plane की इक्वेशन लेते हैं A X plus B Y plus C Z plus D equal to zero, ये इक्वेशन लेते हैं हम लोग सपोज दैट. तो अगर आप ध्यान से देखें यहाँ पर तो जितना भी ये Line है, ये जो Line है ये पूरी की पूरी इस plane पे लाई करती है। अगर ये पूरी Line जो है इस plane के ऊपर है, इसका मतलब हर एक पॉइंट इसका जो होगा plane के ऊपर होगा, यानी कि जो पॉइंट है X one Y one Z one ये इसको सेटिस्फाई करेगा। यानी कि आप अगर आप रखें A X one plus B Y one plus C Z one plus D equal to, तो ये ज़ीरो आएगा। और जो ए बी सी है उनको कैलकुलेट करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, देखिए ए बी सी कैलकुलेट करने के लिए आप इनके इसके डी आर्स का इसके डी आर्स का मल्टीप्लाई ज़ीरो होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर ये नॉर्मल है इस Line के ऊपर, क्योंकि ये plane के अंदर है और ये plane का नॉर्मल है। तो यानी कि एक कंडीशन आपको यहाँ से मिल जाएगी A L plus B M plus C N equal to zero. तो इन दोनों का आप सॉल्व कर लीजिए और जो भी रिक्वायर्ड रिजल्ट आपको चाहिए वो रिक्वायर्ड रिजल्ट आपके पास आ जाएगा, ठीक है। या फिर आप डायरेक्ट देखिए यहाँ पर जैसे ये यूज़ किया, सेम वही कॉन्सेप्ट यूज़ किया है, आप इसमें रख लीजिए जो हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था, एक पॉइंट से जाता है और उसका डी आर्स दिया हुआ है, डी आर्स का कॉम्बिनेशन यहाँ से आपको पता चल गया, यही बात है पूरी की पूरी वो, ठीक है।
चलिए, अगर equation plane through a given line and parallel to the another line, एक Line से जाती हो और दूसरी Line के पैरेलल हो तो फिर तो बहुत ही अच्छा हो गया, आपके पास जो अननोन था वो निकालने के लिए आपको मिल गया। देखिए जो plane को अगर आप ध्यान से देखें, plane की इक्वेशन जो होती है वो A X plus B Y, मैं यहाँ लिखता हूँ A X plus B Y plus C Z plus D equal to zero होती है। यहाँ पे जो नंबर ऑफ अननोन होते हैं वो तीन होते हैं। तीन क्यों होते हैं? देखिए आप ये डी से आप डिवाइड कर दिए, यहाँ पर, यहाँ पर डी आ जाएगा, यहाँ पर डी आ जाएगा, यहाँ पर डी आ जाएगा। इसको आप के वन लिख लीजिए, यहाँ पर आप के टू लिख दीजिए, यहाँ पर के थ्री लिख दीजिए, यहाँ वन हो गया। तो देखिए नंबर ऑफ अननोन कितने हो गए आपके पास, एक दो तीन। तो इसलिए यहाँ पर जो plane की इक्वेशन होती है उसमें पैरामीटर जो होते हैं वो हमेशा तीन ही माने जाते हैं, ठीक है। तीन पैरामीटर वाली इक्वेशन होती है। तो हमें ए बी सी कैलकुलेट करना होता है बस। तो ए बी सी कैलकुलेट करने के लिए हमको तीन, अगर हमको तीन अननोन यानी कि तीन हमको पैरामीटर चाहिए तो हमको तीन कंडीशन चाहिए होती है। तो दो कंडीशन तो यहाँ से मिल जाती है कि Line कंटेन करता है, तीसरी यहाँ पर पैरेलल हो गई। तो इसको आप यहाँ पुट कर दिए, जैसे आपने कोप्लेनर की बात करी थी तो वो plane आ जाता है बेसिकली, ठीक है। तो ये रिक्वायर्ड plane की इक्वेशन हो जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Bisector of the angle between the two planes. अगर हमने सपोज दैट एक plane ये ड्रॉ किया, ठीक है, इसको एक दूसरा plane कट करता है, सपोज दैट इसको हम इस तरह से ड्रॉ कर देते हैं यहाँ पर। अब देखिए एक ये इस जो बेसिकली ये दो plane है, अगर इनके बीच नॉर्मल्स के बीच के angle देखेंगे तो सपोज दैट यहाँ से इसका नॉर्मल यहाँ इसको कट करता है। तो देखिए ये जो angle है, एक तो ये एक्यूट angle है और एक ये ऑब्ट्यूस angle. अगर देखें दो angle हम लोग हमेशा मानते हैं। तो जो इक्वेशन ऑफ angle bisector होता है, जो मतलब इन दोनों का को इक्वली कट करके यहाँ से जा रहा है, ये ये जा रहा है, दो पै-, दो bisector होते हैं इसके बीच के, एक तो एक्यूट angle को बाइसेक्ट करता है और एक ऑब्ट्यूस angle को बाइसेक्ट करता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो इक्वेशन होती है, ये जो इक्वेशन दी हुई है पहले वाले की और दूसरे वाले की, उसको आप सिम ऐसे लिखिए और उनको DC's बनाने के लिए आप उनके, अ, जो डी आर से उनके स्क्वायर के सम से डिवाइड कर दीजिए, स्क्वायर रूट से। तो प्लस माइनस लगा दिया। प्लस माइनस क्यों आ रहा है? ये प्लस माइनस बेसिकली आ रहा है यहाँ पर दो जो है आपके पास bisector, एक एक्यूट का एक ऑब्ट्यूस का। जब हम प्लस साइन कंसीडर करेंगे तो वो bisector आएगा जिसमें ओरिजिन लाई करता है, ठीक है। और जब माइनस साइन का आ, देखेंगे तो वो आएगा जिसमें बाई जो जिसमें ओरिजिन नहीं आता है। अब एक ऑब्ट्यूस को कर रहा है, एक एक्यूट को कर रहा है, तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, इन दोनों bisector को कैलकुलेट करते हैं, एक बार प्लस साइन के साथ, एक बार माइनस साइन के साथ, उसका angle निकालते हैं इस किसी भी plane के साथ। अगर वो जो है 45 से कम आता है, 45 से क्यों कम, क्योंकि ये वाला angle तो हाफ हो रहा है ना बेसिकली, तो 45 से अगर कम आता है तो एक्यूट angle का bisector है, और अगर ज़्यादा आता है तो ऑब्ट्यूस angle का bisector है, ठीक है।
इतना हम लोग कैलकुलेट करते हैं। आप इसको A one A two B one B two plus C one C two से भी कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। वो आपके ऊपर है कैसे कैलकुलेट आप करना चाहते हैं नहीं करना चाहते हैं। अदरवाइज सबसे अच्छा मेथड तो वही है कि आप दोनों के बीच का एंगल कैलकुलेट करिए, वो बहुत अच्छे से आता है। अगर देखिए, अगर A one A two plus B one B two plus C one C two से आप ओरिजिन कैलकुलेट करना चाहते हैं, ओरिजिन साइड वाला, तो अगर ए वन ये नेगेटिव आए then origin lies in the acute angle between the planes given, ठीक है। यहाँ पर एक बात ध्यान रखने वाली है, जो डी वन और डी टू का साइन होगा वो सेम साइन होगा, डिफर साइन नहीं होगा, ठीक है। और अगर ये पॉजिटिव आए, ठीक है, तो ये obtuse angle, then origin will lie in the obtuse angle, ठीक है। इसके ऊपर हम प्रॉब्लम देखेंगे तो ये और क्लियर होगा। अभी हाल फिलहाल के लिए इतना या, याद रखते हैं कि दो bisector हैं, एक प्लस साइन के साथ एक माइनस साइन के साथ। प्लस साइन में हमारा जो है ओरिजिन लाई करता है, माइनस साइन में हमारा ओरिजिन लाई नहीं करता है। अब एक्यूट एंगल या ऑब्ट्यूस एंगल बाइसे का bisector ये पता लगाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एंगल निकालते हैं। 45 से अगर कम आता है तो एक्यूट का bisector है, और 45 से ऊपर आता है तो ऑब्ट्यूस का bisector है, ठीक है। चलिए image of a point in a plane ये देखते हैं। लेट क्या किया, अगर हमारे पास दो पॉइंट हैं, ये देखते हैं हम यहाँ पर, ये plane हमने ड्रॉ किया सपोज that एक पॉइंट ये है, हम बोल रहे हैं कि ये जो पॉइंट है क्यू, ये इसकी इमेज होगा। तो इमेज होगा तो क्या होगा कि ये जो line है बेसिकली, जो पी क्यू line है, ये बेसिकली इसको जहाँ कट करेगी वो फुट ऑफ द परपेंडिकुलर होगा, मतलब ये line परपेंडिकुलर line होगी इसकी। सेकेंडली ये जो आर पॉइंट इसको हम बोल रहे हैं, ये इसका इन दोनों का मिड पॉइंट होता है। अगर ये मिड पॉइंट हो, ये परपेंडिकुलर bisector हो इस plane का, तो ये क्यू जो होता है पी का इमेज होता है। तो इसी बात को हम लोग इसे कैलकुलेट करने में यूज़ करते हैं। कैसे? हम लोग क्या करते हैं, एक line कैलकुलेट कर लेते हैं जो plane के परपेंडिकुलर होती है, ठीक है, और उसको देखते हैं कि वो plane को कहाँ कट करती है, उससे फुट ऑफ द परपेंडिकुलर निकल जाता है, यानी कि इन दोनों का मिड पॉइंट निकल जाता है। अब हमारे पास ये पॉइंट भी आ गया, ये पॉइंट भी आ गया, हमको ये पॉइंट कैलकुलेट करना है, तो हम ये पॉइंट को कैलकुलेट कर लेंगे, मिड पॉइंट वाला फॉर्मूला लगाकर ईजिली उसको कैलकुलेट कर लेते हैं, राइट। तो यही हम सारा कॉन्सेप्ट यहाँ पे हम लोगों ने लिखा हुआ है कि अगर इमेज और पॉइंट कैलकुलेट करना है तो ये line हम लोगों ने, ये पॉइंट आ गया आर आपके पास, और ये plane की equation A X plus B Y plus C Z plus D दी हुई है। तो देखिए इसके ये जो plane है इसके पैरेलल जो इसके परपेंडिकुलर इक्वेशन है वो क्या आएगी line की, उसके डी आर्स होंगे A B C, A B C हमने यहाँ लिख दिया, पॉइंट उसका दिया हुआ है ये लिख दिया, इसको आप जो है आर के या लैम्डा के इक्वल लिख दीजिए। आप यहाँ से एक्स निकाल दीजिए, वाई निकाल दीजिए, जेड निकाल दीजिए। अब ये plane में लाई करता है तो plane की इक्वेशन सेटिस्फाई करेगा, plane की इक्वेशन सेटिस्फाई करेगा, आपके पास आर की वैल्यू आ गई इसकी, ये जो आर लिखा है आपने इसकी वैल्यू आ गई। अब अगर आपके पास आर कैलकुलेट हो गया है तो आप इजीली इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट निकाल सकते हैं, और ये जो है ये वाला जो पॉइंट होगा आपका बेसिकली ये वाला पॉइंट इसकी इमेज है, तो इसका मतलब ये वाला, ये वाले पॉइंट का इस वाले पॉइंट का जो मिड पॉइंट है वो यहाँ पर होगा। तो मिड पॉइंट है आपके पास, ये पॉइंट भी है और ये पॉइंट भी है, तो आप ये पॉइंट इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं आप, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन करते हैं। ये NDA की प्रॉब्लम है, ये एक ही प्रॉब्लम है शायद NDA की हमने रखी है, बाकी सब JEE की प्रॉब्लम है। If Q is the image of the point this one, इस पॉइंट का, अ, इमेज है इन द plane, ये हमको plane दे रखा है, ठीक है। Find the coordinate of the point Q, length PQ and the direction ratios of. तो यहाँ पर हमको दिया हुआ है कि जो Q है वो इमेज है किस पॉइंट की, इस पॉइंट की, एंड हमको साथ में दिया हुआ है कि ये जो plane है वो रेफरेंस plane दे रखा है। तो Q के कोऑर्डिनेट निकालने, लेंथ निकालनी PQ की और डायरेक्शन रेशियोज निकालना है। तो बेसिकली हमको ऐसे कुछ दिया हुआ है उसने ना, थोड़ा विजुअलाइज करने की कोशिश करते हैं, ईजिली हो जाता है हमारे लिए थोड़ा सा। P पॉइंट दिया हुआ है इसने minus two one minus five, ठीक है। कोऑर्डिनेट निकालना है Q पॉइंट का जो कि इमेज पॉइंट है, यानी कि यहाँ पर कहीं Q होगा, ठीक है, ये मिड पॉइंट होगा इसका, और साथ में ये line होगी, ये परपेंडिकुलर line होगी इसके लिए, ठीक है। तो PQ हमको निकालने के लिए क्या है, लेंथ भी निकालनी है, उसके डायरेक्शन रेशो भी निकालना है। तो अगर हमने R निकाल लिया तो सब कुछ हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं कि line perpendicular to three x minus two y plus two z plus one equal to zero, इस पर परपेंडिकुलर एंड पासेस किससे होती है, पासेस पास हो रही है हमारे पास ये किससे, माइनस टू वन और माइनस फाइव से, इससे पास होती है। तो ये निकालते हैं तो क्या होता है, देखिए पॉइंट दे रखा है एक्स प्लस टू हो गया यहाँ पर, और देखिए इसके डी आर्स हम यूज़ करेंगे। क्यों यूज़ करेंगे, बेसिकली ये परपेंडिकुलर line है, परपेंडिकुलर के डी आर्स हमको दिए होते हैं क्योंकि नॉर्मल के डी आर्स हमको यहाँ पर लिखे होते हैं। फिर y minus one upon minus two, z minus plus five upon two हो गया, ठीक है। आप इसको लैम्डा के इक्वल लिख लीजिए, लैम्डा के इक्वल रखते हैं तो देखिए बेसिकली हम लोग कर क्या रहे हैं, ये एज्यूम कर रहे हैं कि ये जो पॉइंट है यहाँ से जो कैलकुलेट हो रहा है आपके पास three lambda minus two minus two lambda plus one और टू लैम्डा माइनस फाइव, ये पॉइंट इस पे लाई करता है, इस वाले plane पर। तो अब इस वाले plane पे लाई करता है, यानी कि foot of the perpendicular R हम लोग इसको एज्यूम कर रहे हैं, ये बेसिकली आर के कोऑर्डिनेट हैं आपके पास। तो इस पर लाई करता है अगर इस वाले plane पर, इस वाले plane पर, तो इसकी इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। आप इसके ऊपर रख दीजिए इसको, तो थ्री Lambda minus two minus two minus two lambda plus one plus two two lambda minus five plus one equal to zero. अब आप यहाँ से इसको सॉल्व कर लीजिए। जब आप इसको सॉल्व करेंगे यहाँ से तो कितना आएगा, थ्री थ्री या nine lambda minus plus four lambda और प्लस फोर लैम्डा, ठीक है। यहाँ से आ जाएगा सिक्स और माइनस टू माइनस एट और माइनस टेन, यानी कि ये हो गया हाउ मच, ये हो गया फाइव, ये हो गया टू टू या सिक्स माइनस सिक्स और माइनस का टू और प्लस का टेन और प्लस का वन, यानी कि ज़ीरो, यानी कि ये हो गया लैम्डा इज इक्वल सेवनटीन हो गया और ये भी सेवनटीन हो गया, यानी कि ये कितना आ गया, वन आ गया। तो लैम्डा की वैल्यू देखिए वन आ गई तो आपके पास आर के कोऑर्डिनेट आ गए। तो यहाँ से जो आपके पास आर आएगा बेसिकली आर में के लिए आपने यहाँ पे रखा है इसको थ्री माइनस ये आ गया वन और ये हो गया माइनस टू प्लस वन, यानी कि ये हो गया माइनस का वन, और यहाँ पे रखा आपने ये हो गया टू और माइनस का थ्री। तो बेसिकली आपके पास ये वाला पॉइंट आ गया जो कि मिड पॉइंट है इन दोनों का। तो आपके पास क्यू इजीली आ सकता है। तो क्यू की कैलकुलेट करने के लिए आप क्या करेंगे, देखिए मिड पॉइंट का कॉन्सेप्ट लगाइए, इसका और इसका सम इसके बराबर होता है, यानी कि अगर मेरे को x कैलकुलेट करना है तो यानी कि मैं सपोज कर लेता हूँ यहाँ पर इसके जो कोऑर्डिनेट हैं वो x, y और z हैं। तो x minus two upon two is equal to one, तो यानी कि यहाँ से क्या हो गया, x की वैल्यू कितनी आ गई, टू प्लस टू यानी कि फोर आ गई। ऐसी y minus one upon two is equal to minus one यानी कि माइनस टू और ये इधर गया तो यानी कि y is equal to minus का वन आ गया। ऐसे आप z plus z minus five upon two करेंगे आप, यहाँ पे प्लस होना चाहिए सॉरी, ये माइनस का टू और ये माइनस का थ्री हो जाएगा फिर equals to z minus five upon two equals to how much, mid point इसका माइनस का थ्री, तो ये हो गया माइनस का सिक्स और ये ये भी माइनस का, तो z इक्वल्स टू माइनस का वन आ गया। तो जो आपके पास क्यू पॉइंट था बेसिकली वो आपके पास कितना कैलकुलेट होके आ गया, यहाँ पर आया आपके पास आ, पहला पॉइंट आया आपके पास फोर, फिर माइनस का थ्री और माइनस का वन। अब आप लेंथ ऑफ पी क्यू आराम से निकाल सकते हैं, डी आपको फॉर्मूला पता है, आप उसमें रख दीजिए, उसमें कोई फ़ायदा नहीं है हम उसमें टाइम वेस्ट करें। डायरेक्शन रेशियोज निकालना तो वो तो और भी आसान है। आप क्या कीजिए, x two minus x one, y two minus y one और z two minus z one में आप वो रख दीजिए। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, दोनों का डिफरेंस देखिए पी और क्यू का, पी का पी कितना फोर और ये हो गया सिक्स हो गया पहले वाला, फिर माइनस का थ्री और माइनस का वन माइनस का फोर हो गया, फिर माइनस का वन प्लस का फाइव, माइनस का वन और प्लस का फाइव यानी कि फोर आ गया।
तो ये डी आर आ गए। तो आप कितने इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। I think it is clear to you. चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है, JEE की प्रॉब्लम है और बहुत बेसिक क्वेश्चन है। अगर आप देखें, अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तभी आप इसको कर पाएंगे। What is the image of the line this one in the plane this one. ये कोई plane दे रखा है और एक line दे रखी है हमको। हमेशा जनरली जब भी इस तरह का क्वेश्चन आता है तो क्वेश्चन होता है कि उसमें ये line जो होती है plane के पैरेलल होती है। अदरवाइज देखिए अगर आप कहें कि इसकी इमेज निकालनी, line की इमेज, तो यानी कि यहाँ पे अगर ये दो पॉइंट हैं तो यहाँ पर भी हमारे को इमेज में दो पॉइंट मिलने चाहिए, तभी इन दो plane पॉइंट से जाने में line आपको मालूम है, यहाँ पर भी आपको मालूम है, तब आप कैलकुलेट कर सकते हैं। नहीं तो आपको एक पॉइंट मालूम है इसका, इसकी डायरेक्शन मालूम है, इसका एक पॉइंट मालूम है, इसकी डायरेक्शन मालूम है, कुछ ना कुछ ऐसा मालूम होना चाहिए कि जिससे दोनों कंडीशन फुलफिल हो, हमारे को डी आर्स भी मिले और पॉइंट्स भी मिले। अगर ऐसा नहीं होता तो फिर हम लोग कैलकुलेट नहीं कर सकते। तो यहाँ पर ये जो line है ये इसके पैरेलल है, कैसे पता चलेगा हमको? इसका जो नॉर्मल है वो इसके साथ अगर 90 डिग्री angle बनाएगा तो ये plane के पैरेलल हो जाएगी। तो देखिए इसको मल्टीप्लाई करिए, थ्री टू या सिक्स, वन, थ्री टू सिक्स माइनस वन, यानी कितना हो गया आपके पास फाइव प्लस का, फिर माइनस का फाइव प्लस और इंटू वन यानी कि माइनस का फाइव, फाइव माइनस फाइव तो फाइव माइनस फाइव आपके पास ज़ीरो आ रहा है, यानी कि ये जो line है ये पैरेलल है इसके, ठीक है। अगर ये पैरेलल है इसके तो सब तो फिर आपका काम बन गया, क्योंकि डी आर्स तो आपको ये पैरेलल खुद इस वाली line के डी आर्स और इस वाली line के डी आर्स बराबर होंगे, सेम आप ले सकते हैं। अब आपको पॉइंट चाहिए तो देखिए यहाँ पर एक पॉइंट है आपके पास वन थ्री और फोर। अब ये जो पॉइंट आपके पास है इससे आप क्या करें, एक इमेज पॉइंट निकाल लें यहाँ पर, इसका इमेज पॉइंट निकाल दें, मतलब यहाँ पर जैसे अभी हमने कैलकुलेट किया था सेम वैसी इमेज पॉइंट कैलकुलेट कर दें। यहाँ से सपोज ये वाला पॉइंट है, इसका इमेज पॉइंट यहाँ पर ये पी ले लीजिए आप, ये क्यू ले लीजिए, और यहाँ से जैसे हम परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हैं तो ये मिड पॉइंट आर आपके पास आ जाएगा। और फिर आप इजीली जो है इस पॉइंट को कैलकुलेट करके इसको कैलकुलेट कर लेंगे और फिर वो line आ जाएगी, ठीक है। तो चलिए देखते हैं ये वाली line, एक line निकालते हैं पहले जो इस पॉइंट से जाती है और इस plane के परपेंडिकुलर है, तो वो क्या line हो जाएगी, x minus one y minus three z minus four. और बेसिकली डी आर आपको किसके लेने, नॉर्मल के, नॉर्मल के डी आर है टू माइनस वन और वन। आप इसको लैम्डा के इक्वल लिख लीजिए। तो आपके पास क्या हो गया, x is equal to two lambda plus one, y is equal to minus lambda plus three, z equal to lambda plus four, ठीक है। अब ये पॉइंट ये आर है तो ये line का लाई करता है किससे, plane पर। अगर आप plane में लाई कराएंगे इसको तो कितना आएगा, two into two lambda plus one Minus minus lambda plus three और यहाँ से कितना आएगा, z की वैल्यू कितनी है, lambda plus four plus three equal to zero, ठीक है। तो ये हो गया फोर लैम्डा प्लस का लैम्डा और प्लस का लैम्डा। तो आप यहाँ से लैम्डा की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ से लैम्डा की वैल्यू माइनस वन आएगी, ठीक है। आपकी लैम्डा की वैल्यू आगे आपके पास आ गई तो आप आर के कोऑर्डिनेट निकाल सकते हैं। तो आर के कोऑर्डिनेट यहाँ से आ जाएंगे, आप डायरेक्ट निकाल सकते हैं। आर के कोऑर्डिनेट आएगा आपके पास कितना, आर आएगा यहाँ से आपके पास आर, चलिए कैलकुलेट कर ही लेते हैं, मैंने डायरेक्ट कैलकुलेट करके नहीं रखा है इसको। तो लैम्डा की वैल्यू यहाँ माइनस वन रखी तो यहाँ से आ जाएगा कितना आपके पास, ये माइनस का टू प्लस का वन, ये हो गया आपके पास माइनस का वन। फिर वाई यहाँ से आप दूसरा रखेंगे, लैम्डा की वैल्यू आ जाएगी आपके पास कितना, माइनस का वन है तो यहाँ से आ गया थ्री, ये हो गया फोर हो जाएगा, और फिर उसके बाद ये कितना हो जाएगा, माइनस का वन प्लस का फोर यानी कि थ्री आ जाएगा। अब यहाँ से आप क्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। जो क्यू आपके पास आएगा ये आएगा माइनस का थ्री फाइव और टू आ जाएगा। अब देखिए आपके पास पॉइंट आ गया, इमेज पॉइंट आ गया, तो आपको line लिखने के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। Line लिखनी है अगर आपने, आप क्या कीजिए, इसके पैरेलल वाली line लिखनी है आपने बेसिकली, इसके पैरेलल, यानी कि इसके पैरेलल अगर आपको line लिखनी है तो डी आर इसके आप ले लीजिए और पॉइंट आप ये ले लीजिए, तो यानी कि x plus three upon three y minus five upon ये पॉइंट, ये डी आर कितना है इसका, इसका डी आर है one equals to z minus four और डी आर कितना है, जेड माइनस सॉरी टू, और डी आर जो है इसका वो है माइनस का फाइव। यानी कि देखिए डी आर तो आपको वैसे ही कॉपी करने हैं और पॉइंट आपको ये वाले लेने हैं, बस आपका आंसर आ गया, ठीक है। I hope it is clear to you. चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर ये भी JEE की प्रॉब्लम है 2019 की। The plane which bisect the line segment joining the points this one and this one at right angle passes through which of the following points. देखिए बेसिकली वो कह रहा है कि एक line है, ये दो पॉइंट से जाती है, एक है माइनस का थ्री माइनस का थ्री और फोर, दूसरा है थ्री सेवन सिक्स। अब ये जो पॉइंट को ज्वाइन करने वाली line है, line सेगमेंट है, उसको राइट angle पर बाइसेक्ट करता है एक plane.
सपोज दैट ये plane मैंने बनाया है, अभी बाइसेक्ट कर रहा है इसको यहाँ पर सपोज दैट, तो यानी कि इन दोनों का मिड पॉइंट जो होगा वो plane पे लाई करता होगा, ठीक है, एंड राइट angle पर है इससे, तो यानी कि इसके जो नॉर्मल के डीआर्स होंगे, जो नॉर्मल के डीआर्स होंगे वो इस line के डीआर्स के इक्वल होंगे, ठीक है। तो इसी को हम लोग यूज़ कर लेते हैं। देखिए plane की इक्वेशन लिखनी है हमको, तो इसके डीआर्स, इसको, इसके आप डीआर्स निकालिए इस वाली line के, तो पी क्यू सपोज दैट मैंने ये पॉइंट लिया, इसके डीआर्स जो पी क्यू के डीआर्स होंगे वो कितने हो जाएंगे, ज़ीरो, फिर इसमें से सेपरेट किया, ये ज़ीरो, ये सेपरेट किया आपने तो ये हो गया ये टेन, और ये सेपरेट किया आपने टू आ गया, ये डी आर आ गया इसके, यानी कि ये डी आर इसके हैं। तो आपके पास जो इक्वेशन आएगी plane की वो कितनी हो जाएगी, zero x plus ten y plus two z plus d equal to zero. अब देखिए ये ये परपेंडिकुलर bisector है, यानी कि इस, इन दोनों का मिड पॉइंट जो होगा वो plane पे लाई करता होगा। तो पी क्यू का मिड, मिड पॉइंट निकालिए, पी क्यू का अगर आप मिड पॉइंट निकालें तो सॉरी ये यहाँ पर जो है थ्री और थ्री सिक्स होना चाहिए, ये हम लोगों ने थोड़ा सा देखा नहीं है, इस प्लस साइन का डिफरेंस है, तो यहाँ पे सिक्स कर लीजिए, क्योंकि डिफरेंस हम लोग बेसिकली जो है इन दोनों का डिफरेंस ले लेना। यहाँ पर ये हो गया सिक्स, एक बार दोबारा चेक कर लेते हैं टेन, और ये हो गया टू थ्री, ठीक है। तो चलिए अब आपने क्या किया, इन दोनों का मिड पॉइंट निकाला, मिड पॉइंट निकालेंगे दोनों का सम करके डिवाइड किया तो मिड पॉइंट आया पहला ज़ीरो, फिर दोनों का सम किया फोर बाई टू यानी कि टू आ गया, फिर दोनों का सम किया कितना हो गया टेन यानी कि फाइव आ गया। अब ये पॉइंट जो है, ये वाला पॉइंट जो है, ये सपोज आर है, आर जो है plane पर लाई करता है तो इसको सेटिस्फाई करेगा, तो हमको जो डी हमारा मिसिंग है वो निकल जाएगा हमारा। तो पहला ज़ीरो आ गया ट्वेंटी प्लस ये हो गया ten plus d equals to zero, यानी कि डी की वैल्यू कितनी हो गई थर्टी माइनस का थर्टी हो गया। तो ये इक्वेशन जो plane की बनी है हमारी बेसिकली वो बनी है हमारे पास six x plus ten y plus two z और ये हो गया माइनस का थर्टी इक्वल्स टू ज़ीरो। अब यहाँ पर अगर आप पॉइंट जो जो हैं ये रख के आप देख लीजिए, जो सेटिस्फाई करेगा वो पॉइंट लाई करता होगा। तो हमने देखा है ये वाला पॉइंट इस पर लाई कर रहा है, तो ये आंसर हो जाएगा आपके पास भी, ठीक है। I hope it is clear to you. काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है ये सब JEE की, और आपके पास अगर विजुअलाइजेशन है एक्चुअल में तो ये प्रॉब्लम आपके लिए बहुत आसान हो जाएंगी, बहुत इंटरेस्टिंग भी है। चलिए आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, The point where the line joining this one and this one cuts the plane this one. ये जो एक line है जो इसको ज्वाइन करती है बेसिकली इन दो पॉइंट्स को, वो कट करती है plane को कहाँ पर, वो बताना वो पॉइंट, और also find the ratio in which the plane cut. तो अब देखिए पहले क्या करना है, एक पॉइंट ये क्या कहते हैं, एक line निकाल लीजिए, दो पॉइंट से जाने वाली, तो कितना हो गया एक्स माइनस टू, इन दोनों का डिफरेंस कितना हो गया two, y minus one upon इन दोनों का डिफरेंस हो गया माइनस का थ्री, फिर z माइनस कितना हो गया थ्री और फाइव माइनस थ्री हो गया टू। अब देखिए वो पॉइंट के कोऑर्डिनेट निकाल लेते हैं हम लोग, जो इस इन दोनों का कॉमन पॉइंट है, two lambda plus two minus का थ्री लैम्डा, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ वाई नहीं लिख रहा हूँ, minus three lambda plus one और टू लैम्डा प्लस थ्री। अब जब आप इसको यहाँ रखते हैं, क्योंकि ये plane पे हम ऐसा एज्यूम कर रहे हैं कि ये plane पे लाई करता है, ठीक है, बेसिकली ये है ना, ये plane जैसे अभी हम कर रहे थे क्वेश्चन, ये, ये line है दो पॉइंट से जाती है, यहाँ पर एक पॉइंट दे रखा है, एक पॉइंट यहाँ पर दे रखा है, तो ये पॉइंट हम लोग ये एज्यूम कर रहे हैं। तो अगर इसमें रखेंगे इसको आप, तो जो लैम्डा की वैल्यू आएगी वो आएगी आपके पास कितनी, माइनस वन। आप रख के देख लीजिए इसको, यहाँ पर थोड़ा उसका जगह का प्रॉब्लम है, आप इसको अगर रखेंगे तो यहाँ पर इसकी लैम्डा की वैल्यू आएगी कितनी, माइनस का वन। अब यहाँ से आपके पास पॉइंट आ जाएगा, पॉइंट क्या आएगा, ये आ जाएगा माइनस का टू प्लस का टू यानी कि ज़ीरो आ गया, ये माइनस का ये हो गया थ्री और प्लस वन फोर हो गया, यहाँ पर रखा माइनस का वन और थ्री, ये वन आ गया। तो ये पॉइंट आपके पास आ गया, ये वाला पॉइंट, ठीक है। तो पहली चीज़ हमको पॉइंट चाहिए थी, वो पॉइंट आ गया। अब कहता है find the ratio in which the plane divides the line. तो अब देखिए सपोज लैम ये यहाँ पर के रेशो वन में डिवाइड करता है सपोज इट, तो आप फॉर्मूला लगा दीजिए। तो पहला कोऑर्डिनेट ज़ीरो दिया हुआ है, तो zero is equal to lambda into ये क्या हो गया four plus one into two upon lambda plus one. तो यहाँ सॉरी लैम्डा नहीं के है ये, तो के की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास यहाँ से माइनस का वन बाई टू, ठीक है। तो यानी कि के क्या हो गया, के रेशो वन अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो कितना आएगा, ये आएगा वन माइनस का one by two ratio one, यानी कि कितना आएगा माइनस, ये आएगा वन रेशो टू। अब आप देखिए यहाँ पर ये टू से मल्टीप्लाई कर दिया, देखिए तो आप ये माइनस साइन आया तो यानी कि एक्सटर्नली वन रेशो टू में डिवाइड करता है। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे आप, एक्सटर्नली डिवाइड करता है वन रेशो टू में, बस ये आंसर हो गया।
I hope it is clear to you. हमने काफ़ी कुछ plane में डिस्कस कर लिया है, ऑलमोस्ट फिनिश ही कर दिया है, इसमें कोई टॉपिक हमारा बचा नहीं है plane में हमारे पास। बाकी अगर हमको लगेगा कोई और प्रॉब्लम डिस्कस करने का है तो हम एक प्रॉब्लम का अलग से एक लेक्चर बनाने वाले हैं जिसमें हम लोग सारी JEE की या सारी और किसी कंपटीशन की प्रॉब्लम डिस्कस करेंगे आपसे। और अगर इसके अलावा भी कुछ आप और चाहते हैं plane में कवर करना तो हमें कमेंट सेक्शन लिख के बता सकते हैं, या अगर आपको इस लेक्चर में कोई डाउट है तो वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं, हम आपका डाउट क्लियर करने की कोशिश करेंगे। चलिए, अगर आपको लेक्चर पसंद आया है तो इस लेक्चर को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ। Till then good bye, thank you very much.